तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए 4th semester यानी कि बी ए चतुर्थ सेमेस्टर के हिंदी के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ 4th semester की लगी हैं, बी ए 4th semester की, उनका सब्जेक्ट हिंदी है और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है hindi anuvad। तो उनको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए क्योंकि उनको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में hindi anuvad से जुड़े कई सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये जो वीडियो है ये रिवीजन वीडियो होने वाली है क्योंकि आप सभी की परीक्षाएं लगी है, तो मैंने सोचा एक बार रिवीजन भी करा दिया जाए ताकि आप लोगों के पास डबल जो है नॉलेज हो जाए। डबल नॉलेज का मतलब ये जो चीज़ आप भूले थे वो आपका कवर हो जाए। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ माना जाता है? मतलब कि किस राज्य में जो देवनागरी लिपि, बहुत सारी लिपि हैं हिंदी में, ठीक है, तो उसमें से देवनागरी लिपि जो कि बहुत ही प्रसिद्ध है, इसका सबसे पहले जो प्रयोग है वो किस, अ, राज्य से माना जाता है? तो ध्यान रखेंगे, इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, आप भी परीक्षा देने जाएंगे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, सिलेक्ट करना है, जहाँ पर गुजरात लिखा होगा वही वाला सिलेक्ट करना है, इस बात को ध्यान रखेंगे। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग, अ, गुजरात राज्य में हुआ है, इस बात को ध्यान रखें। हो सकता है गुजरात राज्य इसमें 10 नंबर पे हो, हो सकता है जो आपकी परीक्षा, आ, कल परसों जो लगी है उसमें क्वेश्चन आ हो सकता है वो आ नंबर पे हो, लेकिन आपको गुजरात राज्य ध्यान रखना है बस। अगला प्रश्न है कि कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? मतलब इनमें से कौन सी ऐसी भाषा है जो देवनागरी में, जो देवनागरी लिपि है इसमें लिखी जाती है? तो वो है मराठी। इसका नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। हम आपको वही सारे प्रश्न बताने का प्रयास कर रहे हैं जो पिछले वर्षों में 21, 22, 23 में पूछे गए हैं, इस बार भी आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और साथ-साथ में मैं आपको एक बहुत, अ, ज़बरदस्त आपको पीडीएफ भी देने वाला हूँ विथ आंसर सहित, तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो जो हिंदी होती है ये कौन सी लिपि में लिखी जाती है? तो कौन-कौन सी लिपियाँ हैं इसमें जानिए। खरोष्ठी लिपि होती है, ब्राह्मी लिपि होती है, ठीक है, और नागरी लिपि होती है, मसनवी लिपि होती है। तो इन ऑप्शनों में से कौन सा सही जवाब होगा? तो हिंदी, ए, ठीक है, ये जो है, ये जो हिंदी लिपि है ये, अ, नागरी लिपि में लिखी जाती है, इस बात को ध्यान रखेंगे। हिंदी को नागरी लिपि में लिखा जाता है, ठीक है, या फिर लिखी जाती है, ध्यान रखेंगे। सा नंबर सही जवाब होगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? तो देवनागरी में स्वर वर्णों की जो संख्या है वो है 11, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ नंबर सही जवाब होगा, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि जो होगी वो देवनागरी होगी? तो ये जो संविधान है हमारे देश का उसमें किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो ध्यान रखेंगे हमारे संविधान के अनुच्छेद 343 में 343 में ये कहा गया कि हमारी राजभाषा हिंदी होगी और जो लिपि होगी वो देवनागरी होगी, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा आ नंबर। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब प्रदान की गई? ठीक है, तो भारतीय संविधान में हिंदी को जो मान्यता प्राप्त की गई, मतलब मान्यता दी गई, प्रदान की गई, वो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को दी गई। बा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ये हमारी जो है वो रिवीजन वीडियो होने वाली है। इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन मैं इससे पहले भी एक डेढ़ महीने के पहले करीब करीब हाँ एक पंद्रह बीस दिन से ज़्यादा ही हो रहे हैं, मैंने कवर किए थे और कुछ क्वेश्चन इसमें शायद एक्स्ट्रा भी आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन कुल मिला के रिवीजन क्लास है, आपकी हेल्प मिलेगी बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो बा नंबर आपने सही जवाब सेलेक्ट किया। अगला कि भारत की राजभाषा कौन सी है इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे भारत की राजभाषा जो है वो हिंदी है, आप सभी परिचित भी हैं इससे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो संविधान के अनुच्छेद बहुत सारे अनुच्छेद हैं जिसमें से तीन सौ इक्यावन में जिस चीज़ का उल्लेख किया गया है या फिर जिस चीज़ का वर्णन किया गया है वो हिंदी भाषा के विकास संबंधी कैश के बारे में तीन सौ इक्यावन संविधान का जो अनुच्छेद है उसमें वर्णन किया गया है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग किसके शिलालेख में हुआ था, कौन से इतिहासकार के? तो देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग जो हुआ था वो होता जय भट्ट के शिलालेख में। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि देवनागरी का विकास माना जाता है किस लिपि से? तो देवनागरी का जो विकास माना जाता है वो ब्राह्मी लिपि से माना जाता है, इसलिए सही जवाब इसका सा होगा, ध्यान रखेंगे। प्रमुख प्रश्न हम आपको बता रहे हैं ताकि आपको आपके एग्जाम में हेल्प मिले। अगला प्रश्न है कि देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी क्वालिटी या फिर सबसे बड़ी विशेषता जिसको आप बोलते हो कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो देवनागरी ये जो लिपि है इसकी जो सबसे बड़ी विशेषता है इन ऑप्शनों में से वो ये है कि सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना, एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना, यही इसकी सबसे बड़ी विशेषता है, सबसे बड़ी क्वालिटी है, इसलिए इसका सही जवाब दा होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन विशेषता देवनागरी में नहीं है? तो इन ऑप्शनों में से जो एक विशेषता नहीं है वो है विकास की दृष्टि से या लिपि ब्राह्मी एवं खरोष्ठी की समकालीन, यही एक जो है वो विशेषता गलत है, बाकी सभी सही हैं। अगला कि देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो ध्यान रखेंगे देवनागरी लिपि जो है मूलतः वो अक्षरात्मक है, इसका सही जवाब बा होगा। ये प्रमुख प्रश्न है, कैसी है? मूलतः अक्षरात्मक है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि इनमें से कौन सी लिपि नहीं है? तो इनमें से एक लिपि जो है वो नहीं है, बाकी सभी हैं। तो अंग्रेजी जो एक लिपि नहीं है, बाकी सभी लिपि है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि सुधार परिषद की अट्ठाईस उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इसके अध्यक्ष थे उस समय तत्कालीन उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी थी। सही जवाब इसका हो जाएगा बा नंबर, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय अध्यक्ष थे आचार्य नरेंद्र देव जी, ध्यान रखेंगे, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि देवनाग सॉरी नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? तो नागरी जो लिपि है इसके सुधार समिति के संयोजक थे, उनका नाम था काका कालेलकर। आ नंबर सही जवाब होगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, हवा हवाई में नहीं बात करते, जो करते हैं वो पिछले सालों में सब प्रश्न पूछे जा चुके हैं, ठीक है, इस बार भी आएंगे। सिंपल से प्रश्न है लेकिन महत्वपूर्ण है एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है कि किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ठीक है, सुनीत कुमार चटर्जी, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित शब्दों के मूल शब्द तथा उसमें लगे प्रत्यय का एक युग्म गलत है, वो कौन सा है? तो इनमें से एक गलत ऑप्शन है वो है ए, कौन सा है बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम, तो वो है सा नंबर बच और प्लस पन, ये गलत है, बाकी सभी सही है, ध्यान रखेंगे। अगला कि प्रमाणिक शब्द के मूल शब्द और प्रत्यय का सही अलगाव कौन सा है? तो इनमें से एक जो संधि विच्छेद जिसको बोलते हैं, फिर बोल सकते हैं अलगाव जो है वो है ब नंबर प्रमाणिक, ठीक है, सही जवाब बा होगा। अगला कि किस शब्द में तदित, ठीक है, तदित प्रत्यय का योग है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ सुनहरा। अगला कि तद्धित प्रत्यय का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो इनमें से जो उदाहरण नहीं है वो है सिलोई, द नंबर सही जवाब। अगला कि लौकिक शब्द में प्रत्यय कौन सा है? तो लौकिक शब्द में जो प्रत्यय है वो इक है, इसका सही जवाब द होगा। अगला कि प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है इन ऑप्शन में से? तो प्रत्यय रहित शब्द जो है वो अनुवाद है इन ऑप्शन में से, सही जवाब इसका द होगा। अगला कि जिस ध्वनियों के संयोग से शब्द का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं? तो जिन ध्वनियों के संयोग से शब्द का निर्माण होता है, ध्यान रखेंगे, उनको कहा जाता है स्वानिम, ठीक है, द नंबर सही जवाब होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है कि भाषा की चार विशेषताएं दी गई हैं, इनमें से जो गलत विशेषता है उसे बताइए। मतलब कि इसमें विशेषताएं दी गई भाषा की, लेकिन इनमें से एक गलत भी है, वो कौन सी वो आपको बताना है। तो इनमें से एक विशेषता गलत है, ठीक है, वो है कि भाषा पैतृक संपत्ति होती है, यही एक जो है वो गलत है, बाकी सब सही है, ठीक है। इसमें कह रहा गलत विशेषता उसे बताना है, ठीक है, तो बा नंबर सही जवाब होगा, मतलब कि यही गलत है। अगला कि कौन से शब्द किसी विशेष विज्ञान, विशेष कला या विशेष वस्त्र से जुड़े होते हैं? तो ध्यान रखेंगे पारभाषिक शब्द होगा सही जवाब, आ नंबर प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। अगला कि प्रयोग विषय अथवा प्रयोग क्षेत्र के आधार पर शब्दों को कितने वर्गों में विभक्त किया जा सकता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा तीन, ठीक है।
अगला है कि किस शब्द का अर्थ स्पष्ट और सुनिश्चित होता है इन ऑप्शनों में से? तो जिस अर्थ, जिस शब्द का अर्थ स्पष्ट यानी क्लियर होता है और निश्चित होता है कि ये होता है, वो होते हैं पारिभाषिक शब्द। ठीक है, जिनका कोई अर्थ होता है, जिनका कोई मतलब नहीं करता, जिनकी कोई परिभाषा होती है, उसे हम पारिभाषिक शब्द बोलते हैं। आ नंबर सा नंबर सही जवाब होगा, पारिभाषिक शब्द। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पारिभाषिक शब्द की विशेषता क्या है इनमें से? तो पारिभाषिक शब्द की जो विशेषता है वो सभी सुनिश्चितता भी होती है, समय समृद्धता भी होती है, स्पष्टता भी होती है, इसलिए सही जवाब दा होगा क्योंकि ये तीनों के तीनों विशेषताएं पारिभाषिक शब्द की, तो ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि पारिभाषिक शब्द ऐसे शब्द को कहते हैं जो रसायन, भौतिकी, दर्शन, राजनीति आदि विभिन्न विज्ञानों या शास्त्रों के शब्द होते हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये जो कथन है प्रमुख विद्वान का है, जिनका नाम है, ध्यान रखेंगे, डॉक्टर भोला नाथ तिवारी। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि जिन शब्दों की सीमा बांध दी जाती है वे पारिभाषिक शब्द हो जाते हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये जो कथन है प्रमुख विद्वान डॉक्टर रघुवीर सहाय का है। सौ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि, कि किनके अनुसार पारिभाषिक शब्द ज्ञान विशेष के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ प्रयुक्त होना चाहिए। ठीक है, तो ये जो है प्रमुख विद्वान के अनुसार है, जिनका नाम है डॉक्टर गोपाल शर्मा के अनुसार ये बात है। ठीक है, ये उन्होंने कथन कहा है या लाइन कही है। अगला है कि हिंदी पारिभाषिक शब्दावली किसका मूल अंग है? तो जो हिंदी पारिभाषिक शब्दावली है ये जो है ये प्रयोजन मूलक हिंदी का एक अंग है। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बहुत बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी बार आ भी चुका और इम्पोर्टेंट भी आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है कि पारिभाषिक शब्दावली ने किन पारिभाषिक शब्दावली ने हिंदी किसकी बनने का गौरव प्रदान किया है? तो ध्यान रखेंगे, उन्होंने विज्ञान की भी दिया है, प्रशासन की भी दिया है, जनसंचार की भी दिया है, इसलिए सही जवाब इसका अदा हो जाएगा। इनमें से सभी महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। अगला कि भाषा में शब्द किस शक्ति से उत्पन्न होता है? तो भाषा में शब्द जिस पावर यानी शक्ति से उत्पन्न होता है वो है अभिधा, व्यंजना, लक्षणा, इसलिए इसका सही जवाब द होगा इनमें से सभी। अगला कि किसके अनुसार पारिभाषिक शब्द ज्ञान विशेष, किसके अनुसार यानी कौन से विद्वान के अनुसार पारिभाषिक शब्द ज्ञान विशेष के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ प्रयुक्त होना चाहिए। ठीक है, तो ये प्रमुख विद्वान डॉक्टर गोपाल शर्मा ने कहा है। ठीक है, इन्हीं के अनुसार ये बात है। अगला कि हिंदी पारिभाषिक शब्दावली किसका मूल अंग है? तो हिंदी पारिभाषिक जो शब्दावली है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रयोजन मूलक हिंदी का अंग है जो कि मैंने आपको बता रखा है। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली ने हिंदी किसकी बनने का गौरव गौरव प्रदान किया है? तो इनमें से सभी आपको बता ही चुका हूँ। अगला कि भाषा में शब्द किस शक्ति से उत्पन्न होता है? तो ये भी मैं आपको बता चुका हूँ, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। ठीक है, अभी बताया था, चलिए बताइए कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर।
अगला कि सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों के बीच मूल अंतर किसके स्तर पर होता है? तो ये होता है, ध्यान रखेंगे, ये होता है अर्थ संरचना के स्तर पर। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि हिंदी कैसी भाषा है इन ऑप्शनों में से? तो हिंदी जो है इन ऑप्शनों में से वो राष्ट्रभाषा भी है, जनभाषा भी है और राजभाषा भी है। सही जवाब इसलिए दा होगा, ध्यान रखेंगे। इन ऑप्शनों में से सही जवाब यही होगा। अगला कि सामान्य शब्द किन्हें कहते हैं? तो ध्यान रखेंगे सब सामान्य जो शब्द होते हैं वो आम बोलचाल के शब्दों को हम सामान्य शब्द बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। अगला कि आंसुओं की नदी बहना कैसे अर्थ को व्यंजित करता है? तो आंसुओं की नदी बहना का मतलब होता है कि लाक्षणिक अर्थ। सा नंबर सही जवाब। अगला कि पारिभाषिक शब्दों द्वारा व्यंजित अर्थ में क्या होती है? तो पारिभाषिक शब्दों द्वारा व्यंजित अर्थ में होती है निश्चितता और सूक्ष्मता, इसलिए सही जवाब सा होगा इनमें से दोनों। अगला है कि किस शब्द में, ठीक है, तद्वित प्रत्यय नहीं है, तो वो है सिलाई, द नंबर सही जवाब। अगला कि लौकिक शब्द में प्रत्यय है कौन सा? तो लौकिक शब्द में मैंने आपको बता ही रखा कि एक प्रत्यय है, ठीक है, और इसको भी बता चुका हूँ प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है, भारत की राजभाषा कौन है, देख लीजिए मैंने आपको बता दिया है। और देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से माना जाता है, इसको भी मैंने बता दिया है। चलिए इसका उत्तर जानिए, ब्राह्मी लिपि से माना जाता है इसका विकास। तो बहुत बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, याद रखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन है कि बीसवीं शताब्दी के मध्य आते आते कोष शब्द का प्रयोग किसके लिए रूढ़ हो गया? मतलब कि बीसवीं शताब्दी में कोष शब्द का जो प्रयोग है या फिर कोष शब्द का यूज है किसके लिए किया जाने लगा? तो इस शब्दकोश के लिए इसका यूज किया जाने लगा, जिसको आप लोग डिक्शनरी बोलते हैं, ध्यान रखेंगे। सा नंबर सही जवाब। अगला कि बीसवीं शताब्दी के मध्य तक आते आते कोष शब्द का प्रयोग किसके लिए, ठीक है, रू हो गया, मतलब कि रुपया हो गया। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, कोष में अंतर है, यहाँ पर कोष दूसरा है, ये कोष दूसरा है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, खजाना, ठीक है। चार नंबर इसका सही जवाब होगा खजाना। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, दोनों में डिफरेंस आपको दिखेगा और दोनों को ध्यान में रखकर ही प्रश्न का उत्तर देना अगर दोनों आए तो, ठीक है। अगला कि अंग्रेजी भाषा में कोष के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है, मतलब कि कोष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो कोष को इंग्लिश में बोलते हैं डिक्शनरी। आ नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति किस लैटिन शब्द से हुई है? लैटिन की कौन सी भाषा से हुई है, फिर लैटिन के कौन से शब्द से हुई है? लैटिन भाषा बहुत ही प्रमुख है, काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी जब भी आप कोई भी फ्लेवर से देखेंगे। तो डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द से हुई है, लैटिन जो शब्द है उससे हुई है, जिसका नाम है, ठीक है, डेकेर, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कोष के मूलतः कितने भेद किए गए हैं? तो कोष के मूलतः तीन भेद किए गए हैं, ब नंबर इसका सही जवाब होगा। अगला कि इनमें से कोष का प्रकार कौन सा है? तो इनमें से कोष का प्रकार ये तीनों के तीनों है, पुस्तक कोष भी है, व्यक्तिगत कोष भी है, भाषा कोष भी है, इसलिए इसका सही जवाब द होगा, यानी कि इनमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी, ऐसा भी ऑप्शन हो सकता है। अगला कि जब किसी एक व्यक्ति जब किसी एक व्यक्ति के साहित्य में प्रयुक्त शब्दों को आधार बनाकर कोश के निर्माण किया जाता है तो वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है व्यक्तिगत कोश। ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि भाषा कोश मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? तो भाषा कोश मुख्यतः जो है वो होता है तीन प्रकार का, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि इनमें भाषा कोश का प्रकार कौन सा है इन ऑप्शन में से? तो इनमें से जो भाषा कोश का प्रकार है वो है ऐतिहासिक, वर्णात्मक, तुलनात्मक, ये तीनों के तीनों भाषा के कोश के प्रकार हैं, इसलिए इसका सही जवाब द होगा, उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। अगला कि किसी एक ग्रंथ को आधार बनाकर कोश का निर्माण करना किस कोश के अंतर्गत आता है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये आता है पुस्तक कोश के कोश के अंतर्गत, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि किसी बोली, किसी भाषा या बोली के सभी कालों में प्रयुक्त शब्दों को किस कोश में शामिल किया जाता है? ठीक है, किस डिक्शनरी में शामिल किया जाता है? तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा नंबर ऐतिहासिक। ठीक है, किसी भाषा या बोली के सभी कालों में प्रयुक्त शब्दों को ऐतिहासिक कोश में शामिल किया गया, सा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि अंग्रेजी का ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी किस कोश का उदाहरण है? ठीक है, तो ये है ऐतिहासिक कोश का उदाहरण, बा नंबर सही जवाब होगा। ठीक है, कौन सा सही जवाब होगा? बा नंबर, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। अगला है कि डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने कोशों को विभाजन कितने भागों में किया है? तो इन्होंने डिक्शनरी को विभाजन किया है दो भागों में, इसका सही जवाब हो जाएगा आ नंबर, डॉक्टर भोलानाथ ने किया है इनको दो भागों में। अगला है कि इनमें से डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार कोश का भाग कौन सा है? तो इनमें से डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार कोश का जो भाग है वो भाषिक कोश भी है और भाषेतर कोश भी, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर दोनों। अगला है कि इनमें भाषिक कोश के दायरे में आता है कौन? तो इनमें से जो भाषा कोश के दायरे में आता है वो आता है एक भाषिक कोश, द्विभाषिक कोश और थिसारस, इसलिए सही जवाब इसका दा होगा क्योंकि ये तीनों के तीनों इसी में आते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि भाषेतर कोश में आते हैं कौन? तो भाषेतर कोश में आते हैं विश्वकोश, साहित्यिक कोश और विश्वकोश, यानी कि तीनों के तीनों आते हैं, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। ठीक है, सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि मुहावरा, लोकोक्तियाँ किस कोश में आती हैं? तो ये सब आती है भाषिक कोश में, इसका सही जवाब हो जाएगा बा नंबर, ध्यान रखेंगे। एक मिनट, भाषिक कोश में आता है, भाष भाषेतर नहीं, भाषिक कोश में, इसलिए इसका सही जवाब आ होगा, ना कि बा। ठीक है, यहाँ पर भाषिक कोश की बात हो रही है। ठीक है, चलिए आ नंबर। अगला कि जिसमें अवधारणाओं के आशय के अनुसार शब्दों का संयोजन किया जाता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है थिसारस, सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर। अगला है कि एनसाइक्लोपीडिया किसका पर्याय है, यानी पर्यायवाची शब्द है, तो ध्यान रखेंगे ये है विश्वकोश का सही हाँ विश्वकोश का है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ध्यान रखेंगे। अगला के साहित्य के क्षेत्र में कौन सा कोश जानकारी उपलब्ध करवाता है तो उसका नाम है साहित्यिक कोश, सा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। इसमें और भी प्रश्न हैं जो कि मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल दूंगा, वो वो भी आंसर सहित, तो आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। और सिंपल सा आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको ये पीडीएफ आंसर सहित चाहिए तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेली व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो व्हाट्सअप पे ग्रुप पे ज्वाइन होने के बाद ग्रुप पे जैसे ज्वाइन होंगे आप लोग एडमिन पे क्लिक करेंगे, एडमिन पे क्लिक करते ही हमारा नंबर शो होगा, उस पर ही मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सअप और बोल दीजिएगा कि सर हमें B A fourth semester Hindi की एम सी क्यू पीडीएफ चाहिए विथ आंसर, तो हम आपको सेंड कर देंगे। तो आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। जय हिंद।